बुद्ध जैन्ती समारों पर विशेश धम्म देशना आज दिनांग 21 मही 2020 है सुखो बुद्धानं उप्पादो सुखो सधम्म देशना सुखा संह ससामग्गी समग्गानं तपो सुखो हम जिस बुद्ध को मानते हैं वो बुद्ध कौन थे कैसे थे क्या है उसने क्या सिखाया क्या बताया इसे जान कर समझ कर उन्हें मानना उन्हें फालो करना यह बड़ा कल्यान का होता है बुद्ध का मतलब है ज्ञान बुद्ध का मतलब है विज्ञान ज्ञान ज्ञान से ही विज्ञान से ही ज्ञान से ही बुद्ध बुद्ध बनते हैं instrumental बुद्ध ये नाम माता पिताने दिया हुआ नाम नहीं है माता पिताने दिया हुआ नाम था सिध्धार तरगॉतम वो जब बुद्ध बने तो अनंत असीम ग्यान के प्राप्ति से बुद्ध बने तो क्या होता है बुद्ध का ग्यान उसे हम आज थोड़ा विसेश रूप से समझने का प्रयास करेंगे हम अंद भप्त होकर बुद्ध को ना माली अंद विस्वास ही नहीं बलकि विस्वास के साथ confident के साथ, ज्यान के साथ हमें उन्हें मानना है, जानना है, इसलिए बुद्ध ने क्या आदर्स दिया, कौन से आदर्स के साथ हमें चलना है, बुद्ध क्या थे, ये सारी बाते हमें एक बुद्ध परमपरा के दृष्टी से जानना है, त्रिपिटक के खुद्धक निकाय में, खुद्धक निकाय के पटी संभीदा नाम के ग्रंथ में, विसेश रुप से भगवान बुद्ध के त्रिहात्तर गुनों की ज्ञानों की विसेश चर्चा की है। त्रिहात्तर ग्यान की पुजा, वो बड़ा बहुत बड़ा उत्सो मना कर, बहुत बड़ा आयोजन करके वो करते थे वहाँ पर। पान दूर आरियधम ओभिक्षु भी रहते थे और हमसे हमारे सेंटर से कि को सेंटर था, जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर चे स्री माओ भंडार नाये के। उन्होंने वह सेंटर बनाया था, और मैं भी वहाँ रहता था, उनका मकार वहां से नजदी किछा, कई बार मजे उनके यहां जाने का भी मौका मिला, उन दिनों, 1976-77 के बाद है, और बाद में उनकी लड़की भी चंदरिका कुमार तुंगे स्री लंका की प्रेशिडेंट बनी, हम उनके घर में जाते थे, महां की विक्षों के साथ, भोजन भी हमें उनकी हां से मिला, और मैं बड़ा एक सवभाग्य समझता हूं, कि मेरे दॉक्तर भदंत आनंद कौसलेंग जी के उस करुणा की वजह से, उनके मित्रता की वजह से, उनके प्रभाव से, मुझे वहां बहुत अच्छे अच्छे जगों पर रिनेक ने मिला, बहुत अच्छा काम करने के लिए मिला है, रेडियो पर भी मैं वहां 6-7 साल तक निरंत प्रभचन देते रहता था, स्री लंका ब्रोड कास्टिंग कारपोरेशन सी, उसे रेडियो सिलोन करके वह बड़ा प्रशीद दता उन दिनों, तो वहां से मैं प्रभचन देता था, करीब 3-4 अजार के करीब मैंने प्रभचन दिये, हर दिन सुभर, शाम, फिर तवार के द भांदरो, वो बड़े भिख्षू, बड़े प्रशीद दवापर, उनके साथ मुझे इस 73 प्रकार के बुद्ध पुजा में, सहबा के मने का मौका मिला, और मैंने देखा, कि कितने अच्छे ढंसे, ये 73 ज्यानों की पुजा की जाती है, क्योंकि वो बुद्ध के ज्यान है इस पुद्ध के कौन से कौन से ज्यान होते हैं, और उसका पूरा विबरन पटी संभीदा मग्य में आता है, तो आज हम उनका थोड़ा नामों लेख भी करेंगी, क्योंकि वहां तो बड़े अच्छे ढंसे, देड़ दो घंटे तक, ये 73 ज्यान की पुजा की जाती है, उन उन्हें समझाया जाता है, और इसलिए, कि बुद्ध ने जो पुजा सिखाई, व्यक्ति की नहीं, बलकि ज्यान की पुजा करो, वो कौन से ज्यान होते हैं, उसे जानो, उन्हें समझो, तो ये 73 ज्यान कौन से है, मुझे भी पता नहीं था इसका, लेकिन उनके साथ रहने स पता चला, मैं बहुत उसमें उन ज्यानों को प्यार करने लगा, बहुत उसको जानने लगा, समझने लगा, तो आज मैं चाहता हूँ, ग्याज विसेश रुप से उन ज्यानों पर कि बुद्ध के 73 ज्यान कौन से होते हैं, ये पटी संभीदा नाम के गरंथ में विस्तृत उसमें हैं, तो केवल हम नामों लेख करेंगे, क्योंकि तो बहुत बड़ा गरंथ हैं, और एक एक ज्यान का बड़ी विस्तृत धंग से इस पटी संभीदा नाम के गरंथ में, जो गरंथ है, बड़ी विस्तृत धंग से उसका विबरन बहां पर किया हुआ है, तो बुद् सुत्व्ये ज्यानंग दूसरा सुत्वान संवरे за coal में ata नामजना कि तीसरा संवरित्वा, समादहने पंचा समाधी, भावना ये ज्यानंग चौथा पच्चय परिग्गये फंग में, धमतित्ति यानं फिर पाच्वा अतिताना गत पच्चू पन्नानं धम्मानं संकिपित्वा वबतने पईया सम्मसने यानं फिर छे पच्चू पन्नानं धम्मानं वीपरी नामानु पसने पईया उदय अब्यानु पसने यानं यानं याने उदय वे कसा होता है उसका विपस्चने का उन्हें ज्ञान होता है साथ आरंबन पंया भंगान उपस्चने पंया विपस्चने ज्ञाना यानि भंगान उपस्चना विपस्चना का उन्हें ज्ञान होता है फिर आठवा है भयतु पठाने पंया आधी नवे ज्ञाना फिर नौ है मुंचीतु कम्मेता पटी संगा संतिठना पईया संखारू पिक्षा ग्याना संखारू पिक्षा का उन्हें पूरी तर ग्यान होता है फिर दसवा है बहिद्दा उठान विवठने पईया गोत्रभू ग्याना फिर ग्यारवा दूभतो उठान विवठने पईया मग्य याना फिर बारा पयोग पटी पस्दी पईया फले गाना तेरा छिन वटु मानू पस्दे पईया विमुत्ती गाना चौदा तदा समुदागते धम्मे पसने पईया पच्छ विखने ग्याना पंदरा अज्जत ववथाने पईया वत्थू नानते ग्याना यानि नाना प्रकार की वस्तों का उन्हें पूरी तरव इस्वमंडल के वस्तों का ग्यान होता है सोला बहित्धा ववथाने पईया गोचर नानते ग्यानं नाना प्रकार की गोचर भूमी कैसी है उसका वन्हें ग्यान होता है सत्रा चरिया ववत्थाने पईया चरिया नानत्य यानंग नाना प्रकार की चरिया के से होती है सत्वों की इसका हुने पूरी प्रकार का ज्यान होता है फिर अटरा चतु धंव ववत्थाने पईया भुमी नानत्य यानंग उन्निस नव धंव ववत्थाने पईया धंव नानत्य यानंग बीस अभीया पईया यातथे यानंग इकिस परिया पईया तीर नठे यानंग बाईस पहाने पईया परिच्चा गठे यानंग तीस भावना पईया एक रसठे यानंग चुवीस सची किरिया पईया फस नठे यानंग पचीस अथ नानत्य पईया अथ पटी संबीदे यानंग 26. धम्म नानत्य पैया धम्म पटी संभीदे यानंग 27. निरुत्ती नानत्य पैया निरुत्ती पटी संभीदे यानंग 28. पटी भा नानत्य पैया पटी भा नानत्य पैया पटी संभीदे यानंग 29. विहार नानत्य पैया विहार अठ्थे यानंग 30. समापत्य नानत्य पैया समापत्य यानंग 30. विहार समापत्य नानत्य पैया विहार समापत्य थने यानंग फिर बत्तिस विवेखे परिशुधता आसव समुच्छेदे पईया आनंतरीक समाधिम्ही आनं फिर तिसे दस्चना धी पत्यय संतोच विहाराधी मगो पनिताधी मुद्तता पईया अरन विहारे आनं फिर चवतिस द्विही बलेही समनागता तयोच संखारानं पटी पस्चधिया सोडस सही यान चरिया ही नवही समाधि चरिया ही वसी भावता पईया निरोध समापतिया आनं सोडा प्रकार प्रकार की ज्यान चरिया नो प्रकार की समाधि चरिया आधिका विसेष ग्यान संपध आना सापवक्त परियादान पईया परी निबाने ग्यानं परी निबान का उने ग्यानोता है चब्वी सद चतिस सब धम्मानं सम्मा समुच्छे दे निरोदेच अनुपठानता पईया समसिसथे यानं फिर सद तिस पुथू नानते जपरियादाने पईया सले कठे यानं फिर अड़तिस असलीनत पहित पगहटे पईया वीरिया रंभे यानं 49 नाना धम्म पकासनता पईया अथ संदसने यानं 40 सब्बधम्मानं एक संग हता नानत केत पटी वेधे पईया दस सर विसुद्धिया यानं 41 विदीतता पईया खंती यानं 42 फुटतता पईया परियोगा हने यानं 43 सम्मूदहने पईया पदेश विहारी यानं 44 अधिपतता पईया संग्या विवट्थ यानं 45 नानत्य पईया चेत विवट्थ यानं 46 अधिठाने पईया चित विवट्थ यानं 47 सुन्यते पईया यान विवट्थ यानं 48 वोसग्ये पईया विमोख विवट्थ यानं 49 तठते पईया सच विवट्थ यानं 50 कायंपी चितंपी एकवत्तत नथा सुकंसच लभू संग्या अधिठान वसेन इजन अठे पईया इधी विवट्थ यानं 49 सारे प्रकार की रिद्धि सिद्ध का रिद्धियों का मूल से लेकर अंततक उनको ज्यान होता है 50 विवट्थ विवफार वसेन नानत्य कत्त सद निमित्थ यानं परियोगाहने पईया सोत धातु विसुद्धि यानं फिर बावन है तिन्दंग चित्तानं विफारता इंद्रियानं पसाद वसेन नानत्य कत्त वियान चरिया परियोगाहने पईया चेतो परिययानं यानि किसी भी सत्व के चित्त को वो जानते थे समस्ते थे यह उनको ज्ञानता कि विस्वमंदल के किसी भी सत्व के सामने वो छुपे नहीं रह सकते थे वो जानते थे त्रेपन पच्चे अपवत्तानं धम्मानं नानते कत्त कम्म विफार वसेन परियोगाने पईया पुबे निवासानु सती गानं सारी जिवसतों का पुर्व निवास के बारे में उनको ज्यान होता है ज्यान था चब्वन ओभास वसेन नानते कत्त रूप निमीत्तानं दसनठे पंया दिवचखु अगानं यानि दिवय दृष्टी डिवाइन आई जीसे कहते हैं तो पूरे विश्व मंडल को वो डिवाइन आई से देख सकते थे, दससहस्त्र विश्व मंडल को देख सकते थे, ये उनको ग्यान था, पच्पन्च, चतु सठिया आकारेही, तिननंग इंद्रियानं वसी भावता पईया, आसवानं खये यानं, आसरों का खुशय, किस प्रक उसे गान्था, फिर चपन्च, परियत्थे पईया, दुख्ये यानं, सब्तावन्च, पहान अठ्थे पईया, समुदये यानं, पिर अठ्थावन्च, सच्ची किरियत्थे पईया, निरोधे यानं, उनसर्ष्ट, भावन अठ्थे पईया, मग्ये यानं, साथ्ट, दुख इक्सस्ट दुख समूदय यानंग बासस्ट दुख निरोधय यानंग त्रेशस्ट दुख निरोध गामिनिया पटी पदाय यानंग चौसस्ट अत्थ पटी संभिदा मग्य यानंग वैसस्ट धम्म पटी संबीदे जानं। सैसस्ट निरुत्ती पटी संबीदे जानं। 67 पटी भान पटी संबीदे जानं। 68 इंद्रिय परो परियत्य जानं। यानि इंद्रियो के कही प्रकार के जान। स्रद्धा इंद्रीय, विर्यय इंद्रीय, सत्री इंद्रीय, परज्या इंद्रीय, आधि किस परकार से हमधों अपने मनों इंद्रीओं को भी डेवलोप कर सकते हैं। उसका उन्हें हर प्रकार से उनको ज्यान था इसलिए इंद्रिय परी परी यत्ते ज्यानं कहते हैं उन सत्तर चानव आशआनू सह यहयानम जैने सत्वों का अनू सही कैसा होता है उसका उदधाई जैर Nh融ता है और किसक्ताः सजोस क्लीव संग्रीत होते है इसका उन्वे पूरी तरश से घ्यानता March फीर सतार यान्व स्ति बिर्द कोशों होता है के जान्व सरफ किया और उसके बाद 31 है समापतियान यान्व यानन्त करुणा उनके रुदय में होती है, संपुर्ण मानव जाती के प्रती, संपुर्ण प्रानी के प्रती, संपुर्ण विश्व के प्रती, अनन्त करुणा, इसलिए उसे कहते हैं, महा करुणा समापतिया यानन, यह उनके रुदय में होता है, और 72 तरह सब्वन्यूत ग्यानम यहने सब कुछ दुनिया के हर चीज को इस विस्वमंडल के हर चीज को वो जानते है एक भी चीज उनके लिए अंजान नहीं होती इसलिए उसे कहते हैं सब्वन्यूत ग्यानम और 73 अनावरन ग्यानम तो इस प्रकार इमानी ते सत्ति यानानी इमेशं ते सत्तिया यानानं सत्त सथी यानानी साव क साधारनानी च यानानी असाधारनानी साव के ही याने इन में से सदसष्ट प्रकार के जो ज्यान होते हैं 67 तो वो अरहत सारी पुत्त, मुद्गल्लायन, अनिरुद्ध, आधी जो उनके स्रावक्ति शिष्य थे उनको भी 67 प्रकार के ज्ञान तक वो पहुंच सकते हैं लेकिन बुद्ध के छे ग्यान वो असाधार नानी, वो केवल बुद्ध में होते हैं, दूसरे विक्ति में वो ग्यान नहीं होते हैं, यह तो सब बन्योता ग्यान कहते हैं, जिसे यह मकपाटी हार ग्यान जिसे कहते हैं, तो यह ग्यान बुद्ध के सिवा और दूसरों में न किया तो बहुत लंबे समय के बाद कि बुद्ध कुशी नगर जाते हैं उनके पिता जी ने बुलावा भेजा था कहीं बार उन्हें निमंत्र भेजे लेकिन नहीं जा पाई लेकिन बाद में एक बार उने मन बना लिया और सात वर्स के बाद आठवे वर्स में वो जाते हैं कुशी नगर के जो लोग थे कि बुद्ध हा रहे हैं तो बहुत बड़ा बुद्ध का स्वावत सत्कार हम करेंगे ऐसा सोच कर समझ कर वो लोग इकटे हुए अपने सीमा पर शहर के और इकटे होकर अब उनमें कोछ बुजरूप लोग थे अब जो नौजवान थे वो लोग बड़े उस्वाइथ थी कि हम देखे वही बुद्ध के बारे में सुनात हुए हमने हम देखे तो देखे तो और जो बुजरूप थे वो भी चाहते थे कि हम देखे समझे लेकिन इस शाक के मुद्ध होने के कारण वो बुजरूप लोग जो उम्रा में बड़े थी जिनों powin Built قो खेलते हुए देखा बच्पनियों में इंड़े देखा बढ़ते हुएं देखा तो उखोटा था उम्रे में बहुत सारे लुग उनसे और उन्से उम्रा में कई अधीक उम्रा में हब शाक्र में बहुत लोग थे तब उनके मन में शाक्रों के मन में ऐसा आ गया कि वो तो घर से चले गए है वो जो आएंगे ना तो उन्होंने पहले हमें बंदन करना चाहिए हम भुजरुक लोग है हम हम उनसे उम्र में बहुत बड़े है तो हमारी जो प्रता है कि जो उम्र में बड़ा होता है उनको तो बंदन किया जाता है यह हमारी शाक्रों की प्रता है तो इसलिए जब वो आएंगे तो हम अपने जगह पर खड़े रहेंगे हम उन्हें बंदन नहीं करेंगे वो हमें आकर बना लिया है और सब कुठे रहे हैं तो बुध्भे ने उटके बनके भाव को जान लिया है कि एरे यह शाक्यज वह हैं इन्हें बड़ा गर्म होता है अपने जाधी पर अपने लिजा शब और, और ये नई जानते की बुद्ध़ को न होते, क्या होते है? इनको नई पता बुद्ध ah kebare सब उपर देखने लगे अरे यह कि शाकास में बैठा और उसके बाएद फिर वो वहां हवा में जैसे पंची उड़ते हैं उसी प्रकार हवा में वो तेहरने लगे उड़ने लगे कि और उड़ते एक सद्रीर के एक अंगसे अगनी बसार रहे हैं दुसरे अंगसे पानी बसार है अगनी भी आर पानी भी निकल रहा तो शारे यह सब देखकर और कही प्रकार की और बहुत ने जो दिखाने का प्रयास किया तो सारे लोग एकदम आश्चर चकित हो गए, कहने लगी कि ये कोई सामन्य विक्ति नहीं है, बहुत बल्चाली है, बहुत शक्ती इन में है, और ऐसे होकर फिर और नीचे आ गए, और नीचे आकर फिर समी लोग ने उसका उस शक्ति को पहचाना जाना, कि नहीं, ये कोई मान अपने आप नहीं मिलती, तो ये बहुत लंबे अर्चे से परियास करने पर कोई बुद्ध हो जाता है, और इस प्रकार से क्योंकि समाने लोग थी, और समाने लोग तो अपनी भासा में सुचने का, समझने का परियास करेंगे, तो उस समय बुद्धे ने ये मग पार्टी हार ग्यान का परियोग महाँ पर किया था, और उसके बाद तो वो लोग बहुत बुद्धों को बंदन करने लगे, बुद्धों को माफी मांगने लगे, क्यों हमारी गल्ती हुई, हमें माफ कर दो, आप तो बुद्ध है, और ऐसा करके और ने स्वागत सत्कार किया, तो इस प प्रकार की जो जुँआन है, इसका बड़ा विश्तुरत विबरन इस पटी संभीधा नाम का ग्रंत है, इस ग्रंत में बड़ा विश्तुरत विबरन है, और ये विभरन दिखों संगानी त्रीपिटक की रुप में संभाले रखना है, ब aired देसं में इन ज्ञान की कि कभी तो एक एक दो दो देद्व बी फुजा चिलती है और आधरहन रहे हैं बद्ध को सुन रहे है विद्ध को मान रहे है तो लिए वे चाहिए कि भुद्ध कौन थे कॉइसा बुद्ध में ग्ञान था उस दिर हम काहा था इक प्रब्चन में कि 10जा बलधारी वुद्ध जैने बुद्ध के 10 ०िशवाइस बल कौन से होते हैं उसे इस रूप से उस पर भी दीघने काह में एक सुत्र में बद्धा ने बताया और सारी पुत्रों को बताया और वो भी सुत्र महाँ पर है ही एक बार हमने उस पर भी थोड़ी चर्चा की तो हमें पता होना चाहिए कि ऐसे महान ग्यानी इस विस्व मड्डल में कोई दुसरे विक्ति हुए है ऐसा नहीं दिखता उसी प्रकार 32 महापुरुस लक्षन उनके शरीर पर ऐसे 32 महापुरुस लक्षन वाला भी विक्ति कि जिनमें वो शक्ति थी कि वो चाहे तो चक्रवर्ति राजा बन सकते थी चक्रवर्ति राजे का मतलब इस सारे समद्र के किनारे तक उनका जो चक्र घुनता है धंबा चक्र वो युद्ध नहीं करते लड़ाई नहीं करते बीना लड़ाई के वो चक्र उनका जाता है उनको चक्रों को कोई रोक नहीं पाता कोई रोके तो तो रोकने की शक्ति किसी में नहीं होती, कोई रोकी नहीं सकता, तो चकर चारद निशाओं में घुन्टा है, और समधर के तठ पर जाकर रूपता है, जहां तक हो जाता है, वहां तक की वमी, उस चक्र वर्ति राजा की भूमी मादी जाती है, बीना जुद्ध से कि उनका चक्र जाता है को रोके तो तो रोकने वाले कोई मिलते नहीं को रोक नहीं सकते तो इस आईशी शक्ति चक्रवरती राजा बनने की शक्ति तदागित बुद्धे में विद्धिमान थी और फिर ज्यान की तो शक्ति आने बुद्ध बनने की शक्ति तो ब जन्मों की तफश्या होती है, संकल्प होता है, लेकिन विक्ति ही हो सकता है, मनुष्य ही हो सकता है, बुद्ध ने ऐसा नहीं कहा, कि मैं ये बन सकता हूँ, ऐसा नहीं, मेरे पहले भी बुद्ध बने है, मेरे बाद भी बने गए, क्योंकि ये ज्यान है, ज्यान कोई भी विक कोई विए यहांती जो सगतर में करेगा धांटे कि ऐसे की हासिल कर सकता है। तो वो उसे हासिल कर सकता है, तो बुद्ध के कौन से विसेज गान होते हैं, इस पर आज केवल उसका हमने नामा लेख किया, केवल उसका हमने नाम पढ़ा, कभी समझ आएगा, तो आगे और भी किसी पर विस्तुर उत्रचा करेंगे, आप सब का मंगल हो, सब को निरोगत्व मिले सुक्षान्ति मिले सद्धम्म की सेवा में, आप की सेवा में, डॉक्टर बदंत राहुल बोदे महाथेरो.